नमस्कार दोस्तों, मैं Harish Yadav स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पर मेरे सभी प्यारे दर्शकों का। आज हम बात करने वाले हैं बकरी पालन ट्रेनिंग के बारे में। आप लोगों को जैसे पता है कि हमारे चैनल पर लगातार बकरी पालन ट्रेनिंग से संबंधित जानकारी भी आपको दी जाती है और इसी के लिए हम दो दिवसीय बकरी पालन ट्रेनिंग का आयोजन करने जा रहे हैं, जो कि 9 और 10 अप्रैल को दुर्ग छत्तीसगढ़ में किया जाने वाला है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस ट्रेनिंग का आयोजन पशुधन प्रबंधन एवं कौशल विकास के द्वारा किया जा रहा है। इसके जो आयोजक हैं वो आनंद भावे जी हैं और जो ट्रेनिंग मास्टर हैं वो खुद एक चौदह से पंद्रह सालों का बकरी पालन में अनुभव रखते हैं। हमारे जो ट्रेनर हैं वो जेपी धुलिया सर हैं। आपने इनके बहुत सारे वीडियोस भी देखे होंगे जो मैं अपने चैनल पर पब्लिश करते रहता हूं। तो हमारे जो भी दर्शक बकरी पालन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं और बकरी पालन को एक सफल व्यवसाय बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल हमसे आप जुड़ सकते हैं और ट्रेनिंग लेकर एक बकरी पालन को सफल व्यवसाय बना सकते हैं। हम आपको बताना चाहते हैं कि जो ये हमारी ट्रेनिंग होने वाली है पूर्णतः प्रैक्टिकल रूप से कराई जाती है, जिसमें हम आपको बकरी पालन से संबंधित सारी जानकारी दी जाती है या दे, हम देते हैं, जिसमें आपको कहीं पर भी कोई भी समस्या नहीं आए इसके इसका भी हम पूरा ख्याल रखते हैं। मैं कुछ बिंदुओं के ऊपर बात करना चाहता हूं कि अगर जैसे आप बकरी पालन में आना चाहते हैं तो आपको किन किन चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए और हम किस किस चीज़ों के बारे में जानकारी देते हैं। जैसे बकरी फार्म बकरी फार्म खोलने के लिए आपको किस प्रकार से बकरी पालन करना है, किस किस पद्धति को अपनाते हुए आपको अपना फार्म शुरू करना है, किस प्रकार से अपना शेड का निर्माण करना है, अपनी पूंजी का निवेश कैसे करना है ताकि जो हमारी पूंजी है वो एक डेड मनी के रूप में है ना उपयोग ना हो, हम उस पूंजी का अच्छे से अच्छे निवेश किस प्रकार से कर सकें, हम इसके बारे में आपको पूरी जान पूरी जानकारी देते हैं। फिर बात आती है कि जब आप शेड बना लेते हैं तो बकरियां, तो नस्ल का चुनाव आपके लिए कौन सी सब उपयोगी नस्ल होने वाली है, है ना, इसके बारे में पूरी जानकारी दी जाती है। बकरियों की नस्लों के बारे में पूरी जानकारी दी जाती है कि किस नस्ल का पालन करना कहाँ के लिए फ़ायदेमंद होता है, ये तो हम डिटेल में बताते ही हैं। साथ में किस बकरी का चयन आपको करना है, बकरियां अलग अलग कैटेगरी की होती हैं तो किस बकरी का चयन आपको करना है, ब्रीडर का चयन कैसे करना है, किस उम्र की बकरी के साथ अपना फार्म जो है वो शुरू करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाती है। जब बकरियां आप बाहर से लेकर आ रहे होते हैं तो आप अपने क्लाइमेट में उसे किस प्रकार से ढालेंगे, किस प्रकार से सेट करेंगे, इसके बारे में पूरी जानकारी दी जाती है। क्योंकि आपने देखा होगा, सुना भी होगा कि बहुत सारे लोग स्टार्ट में ही काफ़ी परेशान हो जाते हैं और वहीं से वो डिमोरलाइज हो जाते हैं क्योंकि उनको इस चीज़ के बारे में पता ही नहीं होता है। तो आपको इसके बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी। फिर जब आप बाहर से बकरियां ले आते हैं, अपने यहाँ पर रखते हैं, तो किस प्रकार से उनकी टैगिंग करनी है, किस प्रकार से उनका फीड मैनेजमेंट करना है, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाती हैं। किस सीज़न में आपको उन्हें क्रॉस कराने पर ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, फिर जो बच्चे आते हैं तो उन बच्चों को किस प्रकार से तैयार करना है, किस प्रकार से उनको सेल करना है, आपको अपना मार्केट कैसे तैयार करना है ताकि आपको अपना, जब आपकी बकरियां तैयार हों या बच्चे तैयार हों तो बेचने में किसी प्रकार की कोई भी परेशानी ना हो। इन सारी चीज़ों के बारे में भी डिटेल में जानकारी दी जाती है। फिर जब हम बकरी पालन कर रहे हैं तो भाई हम अपनी पूंजी को किस प्रकार से या कहा जाए, कह सकते हैं कि किस जो हमारा खर्चा लगने वाला है तो उसे हम किस प्रकार से कम कर सकते हैं, फीड कॉस्ट को किस प्रकार से कम कर सकते हैं। फिर समय समय पर जो मौसमी बीमारियां आती हैं इनके ऊपर हम पूरी जानकारी देते हैं। और सबसे अहम और ज़रूरी बात टीकाकरण किया जाती है, तो कौन-कौन से टीके दिए जाने चाहिए, कौन-कौन से टीके दिए जाते हैं, कब-कब दिए जाते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी दी जाती है। आपको जैसे मौसम बदलता है तो आपके शेड का रखरखाव किस प्रकार करना चाहिए, जैसे सर्दी के मौसम में किस प्रकार से शेड का रखरखाव होना चाहिए, बरसात के समय में कैसा होना चाहिए, गर्मियों के समय पर कैसा होना चाहिए, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी दी जाती है। फिर जब आप बकरी पालन कर रहे हैं तो भाई बकरियों की समस्याओं को समझना, एक स्वस्थ और एक बीमार बकरी की पहचान करना, कीड़े जैसे हम बात करते रहते हैं डिवॉर्मिंग करना, तो डिवॉर्मिंग किस प्रकार से करी जानी चाहिए, है ना, कौन-कौन से तरीके होते हैं ये, और साथ में हम ये जो मेडिकेशन है ये तो बताते ही बताते हैं, साथ में आप घरेलू उपचार किस प्रकार से कर सकते हैं ताकि आपको जो लगने वाला खर्च है वो कम से कम हो सके, इसके बारे में भी पूरी जानकारी दी जाती है। बकरियों के खुर बनाना, सींग बनाना, है ना, उनको किस प्रकार से इंजेक्शन देना है, या हम कह सकते हैं कि बकरों का किस प्रकार से चयन करना है, उनके बच्चों को किस प्रकार से डिवॉर्म करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में पूरी जानकारी दी जाती है। साथ में आपको प्रैक्टिकल अनुभव भी दिया जाता है। आप खुद जब करेंगे तो आपको काफ़ी आसानी होने वाली है। तो जो आप ट्रेनिंग करना चाहते हैं, जो भी हमसे जुड़ना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल दिए गए नंबर पर अधिक जानकारी के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ में हमारे साथ जुड़ने पर आपको एक प्लस पॉइंट भी है कि हम इन दो दिनों में तो आपको सिखाते ही सिखाते हैं, पर हम आपसे छः महीने तक ऑनलाइन भी जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम एक ग्रुप बनाते हैं और जो जो भी बकरी पालन में आना चाहते हैं और उनमें जो भी समस्याएं आती हैं तो आप उस ग्रुप से हमको साझा कर सकते हैं और छः महीने तक उस ग्रुप में आप हमारे साथ बने रह सकते हैं। जो भी परेशानियां आती हैं वो हमसे डायरेक्टली साझा कर सकते हैं। फिर सबसे और अहम ज़रूरी बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस ट्रेनिंग में आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, जो इन फ्यूचर आप कहीं पर भी कभी भी आप इसे ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। प्रमाणित आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जिससे जो आपको इन फ्यूचर काफ़ी मदद करने वाला है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आप भी अगर बकरी पालन में आना चाहते हैं और आप कुशल बनना चाहते हैं, क्योंकि किसी भी व्यवसाय पर खास करके हम बात करते हैं जब किसी भी चीज़ को व्यवसायिक स्तर पर करना होता है, चाहे वो पशुधन ही क्यों ना हो, तो आपकी कुशलता ही आपकी सफलता के ऊपर निर्भर करती है। आपकी, है ना, जितना आप कुशल होंगे सफल होने के चांसेस आपके ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो की जानकारी आपको पसंद ज़रूर आएगी। पसंद आई तो दोस्तों के साथ साझा ज़रूर करें और अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं एक बार पुनः बताना चाहता हूं कि ये जो ट्रेनिंग का आयोजन है दुर्ग छत्तीसगढ़ में पशुधन प्रबंधन एवं कौशल विकास के द्वारा आयोजित किया जाने वाला है। आयोजक आयोजक जो हैं वो हमारे आनंद भावे जी हैं और ट्रेनिंग मास्टर के रूप में जेपी धुलिया सर आने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ साझा जरूर करें। Thank you, thank you very much.